दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं hero fincorp पर कैसे लोन अप्लाई करते हैं और उसे अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। दोस्तों, इंडिया के अंदर hero fincorp एक बड़ा कंपनी है। आप मार्केट में जितना भी हीरो का बाइक देखते हैं ये सब इसी कंपनी का है। तो इंडिया के अंदर हीरो कंपनी का आप बाइक भी ले सकते हैं और hero fincorp पर आप personal loan भी ले सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले प्ले स्टोर पे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे hero fincorp का दो एप्लीकेशन है। जैसे यहाँ पे hero fincorp मैं सर्च करता हूँ तो सबसे पहला एप्लीकेशन ये है। यहाँ पर वो लोग लोन अप्लाई करते हैं जो इनके एम्प्लॉयर हैं। जैसे मान लीजिए कि इनके कंपनी में आप जॉब करते हैं तो आप इस एप्लीकेशन पर अप्लाई करेंगे। लेकिन अगर आप इनके कंपनी में जॉब नहीं करते हैं तो एक दूसरा भी इनके पास एप्लीकेशन है, ये बना करके रखे हैं। यहाँ से हर कोई लोन अप्लाई कर सकता है और यहाँ से लोन ले सकता है। तो इस वीडियो में चलिए हम सीखते हैं कि कैसे लोन अप्लाई करते हैं। तो ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूँ। आप उस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। अब ओपन करते हैं तो इसको हमें परमिशन देना होगा, तो इसको हम अलाउ कर देंगे। यहाँ पे इसके फीचर्स के बारे में बताया जाता है, जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट करते जाएंगे और इसके फीचर्स को देख सकते हैं। उसके बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना होता है। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पर छः अंक का ओटीपी आता है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सक्सेसफुल लॉगिन हो जाएगा। जब यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं तो सबसे पहले ही हमें बता दिया जाता है कि आप यहाँ पर कितना तक का लोन ले सकते हैं। तो यहाँ पर जितना भी आपको लोन का ज़रूरत है आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पर पचास हज़ार से लेकर तीन लाख के बीच में जितना चाहें उतना लोन अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे आप अपना ईएमआई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे अब आपको जितने का भी लोन का ज़रूरत हो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि मैं एक लाख पचास हज़ार सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे आप अपना ईएमआई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मंथ के हिसाब से है, अगर 24 मंथ सिलेक्ट करते हैं तो आपका ईएमआई आठ हज़ार छः रुपया बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना ईएमआई भी देख सकते हैं। लोन अप्लाई करने के लिए अप्लाई फॉर लोन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए बताया जाता है कि तीन स्टेप में आप इस पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल देना होगा, उसके बाद बैंक को वेरीफाई करेंगे, उसके बाद कैश विड्रॉल हो जाएगा। जस्ट यहाँ ओके। अब ओके करते हैं तो यहाँ पर देखिए सात स्टेप है जिसे हमें कंप्लीट करना होगा। तो सबसे पहले इनका टर्म एंड कंडीशन आता है, इसको रीड करेंगे, उसके बाद एक्सेप्ट, उसके बाद इसको परमिशन देना होगा तो इसको हम अलाउ कर देंगे। अब जैसे ही परमिशन दे देते हैं तो यहाँ पे हमें केवाईसी करना होगा। तो यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे जो आपके पैन कार्ड पे है। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू।
उसके बाद यहाँ पे हमें सेल्फी अपलोड करना होता है, तो इस पर क्लिक करके एक सेल्फी अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें पर्सनल डिटेल देना होता है, तो यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे। यहाँ पे फादर का फुल नेम, मदर का फुल नेम, यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे कि आप किस लैंग्वेज में बात करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कि hero fincorp कंपनी की तरफ से आपके पास कॉल आएगा तो आप किस लैंग्वेज में बात करेंगे, हिंदी, इंग्लिश, तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, अब नेक्स्ट करते हैं तो यहाँ पे हमें वर्क डिटेल देना होगा। तो सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट टाइप में आप बताएंगे कि अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो सैलरीड पर्सन, अगर आपका खुद का बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉयड, अगर कहीं कंपनी में जॉब करते हैं तो उस कंपनी का क्या नाम है यहाँ पे भरेंगे। यहाँ पे कंपनी का ईमेल आईडी, यहाँ पे प्रोफेशन बताना होगा कि आप क्या काम करते हैं। यहाँ पे एजुकेशन बताएंगे आप कितना पढ़े लिखे हैं। यहाँ पे मंथली इनकम भरेंगे। यहाँ पे टोटल वर्क एक्सपीरियंस हमें भरना होता है, आप जहाँ पे जॉब कर रहे हैं कितने समय से कर रहे हैं, तो यहाँ पे ईयर्स, यहाँ पे मंथ डालेंगे। जो काम कर रहे हैं ये लाइफ टाइम आप कब से कर रहे हैं तो उसका यहाँ पे ईयर्स और मंथ डालेंगे। उसके बाद कंटिन्यू बिजनेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें ऑफिस का पूरा एड्रेस देना होता है, तो जिस भी कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं सिलेक्ट किए होंगे वो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे उसका एरिया डालेंगे, उसका हाउस नंबर या फिर प्लॉट नंबर है तो यहाँ पे डालेंगे, street, pin code, city, state, ये सभी चीज़ें फिल करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, अब नेक्स्ट करते हैं तो थैंक यू का मैसेज आ जाएगा। उसके बाद इसको प्रोसेड करेंगे। अब प्रोसेड करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारा लोन अप्रूवल हो गया, यहाँ पे सक्सेस लिखा हुआ आ गया है। और हमारे लिए दो ऑफर है, पहला ऑफर है एक लाख बयालीस हज़ार का और दूसरा है एक लाख पचास हज़ार का। तो मेरे को यहाँ पे एक लाख पचास हज़ार का लेना है, तो मैं दूसरे वाले ऑफर पे जाऊँगा। यहाँ पे दोस्तों जब भी आप लोन अप्लाई करेंगे तो ये आपके सिबिल स्कोर पे डिपेंड करता है, तो हो सकता है कि किसी का इससे ज़्यादा और किसी का इससे कम भी हो सकता है। तो चलिए यहाँ पे मैं एक लाख पचास हज़ार वाला लोन अप्लाई करूँगा, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए congratulation your loan request is approved, हमारा लोन अप्रूव्ड कर दिया गया है। जस्ट यहाँ रीपेमेंट सेटअप अब हमें करना होगा, तो इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके लोन का सभी डिटेल आ जाएगा। यहाँ पे हमें ई मैंडेट करना होगा। ई मैंडेट का मतलब होता है कि हमारे ईएमआई का पैसा हमारे बैंक से कटता रहेगा, तो इसमें हम अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे। तो यहाँ नेट बैंकिंग को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद नेट बैंकिंग से इसमें ई मैंडेट कर देंगे। चलिए मैं इसको ई मैंडेट कंप्लीट करता हूँ। अब जैसे ही ई मैंडेट को कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर हमारा ई मैंडेट सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर अब हमें ई साइन करना होगा। ई साइन इनका एग्रीमेंट होता है जिसको हमें कंप्लीट करना होता है। तो यहाँ पर देखिए एक लाख पचास हज़ार का loan हम ले रहे हैं। यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस, कितना पैसा हमारे बैंक में आएगा उसको यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें देखेंगे। यहाँ पे बता रहा है कि अगर आपको हेल्थ इंश्योरेंस चाहिए तो यहाँ प्रोसेड विथ इंश्योरेंस पर क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पे हमें इंश्योरेंस नहीं लेना है तो आई डोंट वांट इंश्योरेंस पर क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इनका सभी डिटेल आ जाएगा, टर्म एंड कंडीशन आएगा। उसके बाद आपके नंबर पर एक ओटीपी आता है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारे loan का सभी डिटेल आ जाएगा। हम जिस भी बैंक से ई मैंडेट कंप्लीट किए हैं वो बैंक यहाँ पे आ जाएगा और उसी बैंक में ये loan का पैसा ट्रांसफ़र होगा। तो यहाँ पे हम आखिरी स्टेप में आ गए हैं। अगर आप इस पैसे को लेना चाहते हैं तो जस्ट यहाँ ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा loan एप्लीकेशन सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया। यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये पैसा आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। अभी हमारे बैंक में पैसा नहीं आया, दो से दस मिनट वेट करेंगे तो ये पैसा आपके बैंक में भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। एक लाख पचास हज़ार रुपया का loan आप अप्लाई करेंगे तो एक लाख छाछठ हज़ार उनसठ रुपया आपको रीपेमेंट के तौर पे हमें वापस करना होगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा पैसा बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया गया है इनके तरफ से। हमारे बैंक में आने में कुछ समय लग सकता है, दो से दस मिनट। तो यहाँ पे अब हमें कुछ नहीं करना है, अब हमें वेट करना है। तो दोस्तों ये तरीका है, आप इस तरीके से loan इस पर अप्लाई करेंगे और इस पैसे को अपने बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे।